हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में integration ये यूनिट का प्रॉब्लम नंबर 55 स्टडी करेंगे। तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है वो हम पढ़ेंगे। क्वेश्चन में लिखा है find the integration of sine four x into sine seven x into sine eleven x into d x. तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको ट्रिग्नोमेट्री और integration के कुछ बेसिक फार्मूलेज पता होना चाहिए। वैसे ये प्रॉब्लम सॉल्व करते करते इसमें यूज होने वाले फार्मूलेज हम बीच बीच में बताया करेंगे, उससे आपको हेल्प हो जाएंगी। तो चलो हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये गिवन इंटीग्रल को एज अ आई ले लेंगे। अब यहां पे इसको सॉल्व किस तरह से करेंगे, क्या फार्मूला अप्लाई करेंगे, क्या कोई यहां पे डायरेक्टली integration हो सकता है? नहीं, डायरेक्टली integration तो नहीं हो सकता क्योंकि यहां सभी के बीच में मल्टीप्लिकेशन है, ठीक है ना, sine into sine into sine multiplication है। अगर सभी के बीच में एडिशन या सब्सट्रैक्शन होता तो फिर इंटीग्रेट करना आसान होता। तो हमें इसको स्प्लिट करना पड़ेगा, it mean सभी के बीच में प्लस या माइनस ले आना पड़ेगा। उसके लिए यहां पे फार्मूला क्या अप्लाई करेंगे, हम यहां पे sine A into sine B का फार्मूला अप्लाई करेंगे। देखो फार्मूला यहां लिख के देते हैं, that is sine A into sine B का फार्मूला। तो फार्मूला ऐसा है वन बाई टू, ठीक है, one by two cos of A minus B minus cos of A plus B. देखो ये फार्मूले का अब हम यहां पे यूज करने वाले हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट फार्मूला है। अगर ये फार्मूला आपके पास नहीं लिखा है तुरंत अपने नोटबुक में लिख के रखो, क्योंकि फार्मूले के बिना आप प्रॉब्लम सॉल्व कर नहीं सकते। देखो साइन ए साइन बी का फार्मूला, जबकि यहां पे अगर आप चेक करेंगे sine A into sine B into sine C के फॉर्म में है, लेकिन तीन साइन का फार्मूला नहीं होता है, दो साइन के मल्टीप्लिकेशन का फार्मूला है, ये फार्मूला है, ठीक है। तो चलो हम इसका हम यहां पे यूज करेंगे साइन ए साइन बी। तो यहां पे ए और बी क्या है, तो अगर आपको इन दो, दोनों में यूज करना है तो यहां पे ए है फोर एक्स और बी है यहां पे सेवन एक्स, ठीक है। तो फार्मूला यूज करेंगे तो कुछ ऐसा होगा, I equal to integration तो बाद में करने वाले हैं तो integration का सिंबल एज it is रखो। इन दोनों में फार्मूला अप्लाई कर रहे हैं तो इन दोनों के लिए वन बाई टू बाहर रखो और अब यहां पे लिख लेंगे कॉस ऑफ क्या है, cos of A minus B, A minus B है इसका मतलब cos of four x minus seven x, ठीक है। फिर minus cos of A plus B, A plus B यानी four x plus seven x. ये देखिए इस तरह से हमने फार्मूला इन दोनों में अप्लाई कर लिए, cos of A minus B minus cos A plus B. देखो cos of A minus B minus cos of A plus B. और अब ये जो साइन इलेवन एक्स है ये वही रहने दो, sine eleven x into d x, इसको एज it is रखो और अब इसको सॉल्व करो। सबसे पहले ये वन बाई टू को बाहर ले लो, तो ये वन बाई टू को हमने बाहर ले लिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और अब ये integration, और अब आ, ये क्या रहेगा, ये हो जाएगा कॉस ऑफ, इसको ब्रैकेट में दे देंगे तो ये हो गया cos of minus three x minus cos of eleven x, ठीक है, और इनटू यहाँ पे sine of eleven x into d x, ये देखिए इस तरह से। अब क्या होगा, अब देखो cos of minus three x तो क्या होगा, तो फार्मूला पता होना चाहिए। तो फार्मूला ऐसा है, कॉस का फार्मूला स्टैंडर्ड फार्मूला है, कॉस ऑफ माइनस थीटा हमेशा कॉस थीटा होता है, ठीक है, ये पता होना चाहिए, इसका यूज हम यहां पे करने वाले हैं। Cos of minus theta cos theta होता है, तो यहां पे cos of minus three x cos three x हो जाएगा, ठीक है। और फिर हम इसको ऐसे सॉल्व करेंगे, वन बाई टू बाहर है, integration ऑफ, तो ये हो जाएगा cos of three x minus cos of eleven x, और उधर बाहर से है sine of eleven x into d x, ये देखिए इस तरह से। अब क्या कर सकते हैं, अब क्या करो, ये जो साइन ऑफ इलेवन एक्स है इससे मल्टीप्लाई करो, कॉस थ्री एक्स को भी कॉस इलेवन एक्स को भी, दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करो। तो देखो मल्टीप्लाई करने के बाद ये क्या होता है, सबसे पहले वन बाई टू बाहर है, integration ऑफ, तो अब इसको हम ब्रैकेट में दे देंगे sine of eleven x into cos of three x, ठीक है, पहले टर्म को मल्टीप्लाई किए, minus sine of eleven x into cos of eleven x, ठीक है, ये दूसरे को मल्टीप्लाई किए इंटू डी एक्स, ये देखिए इस तरह से। अब, अब क्या ये डायरेक्टली इंटीग्रेट होगा? नहीं, अभी भी ये इंटीग्रेट नहीं होगा। अब ये वन बाई टू बाहर रखो, integration. अब क्या करो, यहाँ पे साइन ए कॉस बी का फार्मूला यूज करो। देखो इसमें भी यूज होगा, उसमें भी यूज होगा, साइन ए कॉस बी। तो फार्मूला क्या है, देखो फार्मूला यहां लिख के देते हैं। तो फार्मूला ऐसा है, साइन ए कॉस बी का फार्मूला वन बाई टू बाहर रहेगा और ब्रैकेट के अंदर रहेगा sine of A plus B और plus sine of A minus B. देखो ये फार्मूला है, इसका अब हम यहां पे यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो ये फार्मूला भी आप अपने नोटबुक में लिख के रखो। तो हम यहाँ पे यूज करेंगे, सबसे पहले इसमें you, use करेंगे तो इसको करली ब्रैकेट में दे देंगे, ठीक है, वन बाई टू। और अब देखिए इसमें क्या करना है, sine A plus B into sine plus sine A minus B. तो यहाँ ए है इलेवन एक्स एंड बी है थ्री एक्स, तो ये हो जाएगा साइन ए प्लस बी यानी eleven x plus three x, ठीक है, और फिर plus sine A minus B यानी sine of eleven x minus of three x. ये देखो ये हो गया पहला ब्रैकेट, ठीक है। आ, तो ये हमने साइन ए कॉस बी इसमें अप्लाई कर लिए, ये हो गया पहला। और अब माइनस इसमें भी आपको sine A into cos B करना है, तो यहां पे दे देंगे माइनस, फिर वन बाई टू और फिर ब्रैकेट के अंदर साइन ऑफ, देखो इलेवन एक्स यहां पे भी है यहां पे भी है, मतलब ए का वैल्यू और बी का वैल्यू सेम है, तो sine of A plus B यानी eleven x plus eleven x plus sine of A minus B यानी eleven x minus eleven x, ये देखिए, और ये curly bracket complete into d x, ठीक है, इस तरह से। और अब अब क्या करो, देखो ये क्या बचता है, ये हो जाएगा साइन ऑफ फोर्टीन एक्स, ये 11 में से 3 यहाँ पे माइनस कर लो तो ये रहेगा 8, ठीक है, साइन ऑफ एट एक्स, फिर ये हो जाएगा साइन ऑफ ट्वेंटी टू एक्स और ये साइन ऑफ जीरो ऐसा हो जाएगा। एक काम करते हैं, इधर सॉल्व करेंगे क्योंकि यहाँ पे नीचे जगह कम है, ठीक है, तो इधर का पार्ट मिटा देंगे। तो ये हम यहाँ लिख लेंगे, सबसे पहले वन बाई टू बाहर है, ठीक है, और फिर integration का सिंबल भी है, ये integration का सिंबल, और यहाँ पे आ, करली ब्रैकेट के अंदर पहला वन बाई टू, फिर क्या बचेगा यहाँ पे एलेवन ऑफ फोर्टीन एक्स, तो हम ये लिख लेंगे यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे साइन ऑफ फोर्टीन एक्स, तो हम ये लिख लेंगे साइन ऑफ फोर्टीन एक्स, ठीक है, eleven plus three, then plus sine of eight x, ठीक है, और ये ब्रैकेट पूरा करो, और अब ये minus one by two, then यहाँ रहेगा साइन ऑफ ट्वेंटी टू एक्स और प्लस ये साइन ऑफ जीरो, और ये करली ब्रैकेट पूरा, और यहाँ रहेगा इंटू डी एक्स। ये देखिए इस तरह से, ओके। और अब एक काम करेंगे, वन बाई टू यहाँ बाहर में है, ये दोनों में से वन बाई टू ले लो कॉमन, और वो वन बाई टू कॉमन लेके बाहर ले लो, तो बाहर आ गया वन बाई टू, ठीक है। और अब ये integration ऑफ, अब ये सब एक ब्रैकेट में लिख लेंगे, ये है sine of fourteen x plus sine of eight x, अब ये माइनस से यहां मल्टीप्लाई कर लो, तो minus sine of twenty two x और bracket complete into d x, ऐसा। अब ये साइन ऑफ जीरो कहाँ गया, साइन जीरो जीरो होता है, ठीक है, इसका वैल्यू क्या होगा, इसका वैल्यू जीरो होगा, ठीक है, स्टैंडर्ड रिजल्ट है, साइन जीरो जीरो होता है, तो ये टर्म आपको लिखने की जरूरत नहीं है अब। और ये माइनस से यहां मल्टीप्लाई कर लिए तो ये माइनस आ गया, ये दोनों में से वन बाई टू हमने कॉमन ले लिए। और अब इसको इंटीग्रेट कर लो, अब ये आसानी से इंटीग्रेट हो जाएगा, तो बाहर है वन बाय फोर, और अब इसको इंटीग्रेट कर लेंगे तो कुछ हम इसको ऐसा लिख लेंगे, integration of sine of fourteen x into d x plus integration of sine of eight x into d x minus integration of sine of twenty two x into d x, ठीक है, इस तरह से। और इंटीग्रेट होने के बाद ये क्या होगा, तो साइन ऑफ फोर्टीन एक्स, तो क्या होता है साइन का integration, साइन का integration होता है माइनस कॉस, लेकिन ये साइन ऑफ ए एक्स के फॉर्म में है, देखो साइन ए एक्स, ये भी साइन ए एक्स, ये भी साइन ए एक्स, तो उसका integration होगा minus cos a x by a, a से डिवाइड करना होता है, तो इसका रिजल्ट हो जाएगा साइन फोर्टीन एक्स का minus cos of fourteen x by fourteen, ऐसा, ठीक है। साइन ए एक्स का minus cos a x by a, देखो ए नीचे आया जो कि एक्स का कोएफिशिएंट होता है, ठीक है। और अब यहां पे भी तो ये हो जाएगा minus cos of eight x by eight, ठीक है, और ये माइनस पहले से है तो वो माइनस और integration होने के बाद माइनस, तो वो हो जाएगा प्लस ये cos of twenty two x by twenty two, ठीक है, ये इस तरह से। और अब plus c, c is the integrating constant. तो ये हमने इंटीग्रेट कर लिए यहां तक और ये हमें रिजल्ट मिला है। क्या इसको और सॉल्व करने की जरूरत है? आप चाहे तो इनका एलसीएम ले लो, ठीक है, अगर सॉल्व करना है तो एलसीएम ले सकते हैं, बाकी तो कुछ इसमें और सॉल्व करने लायक नहीं है, या तो आप इसको यहीं पे स्टॉप करो तो भी चलता है। तो हम इसको यहीं पे स्टॉप कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और फाइनली प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया, हमें ये रिजल्ट मिला। उम्मीद करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। ये प्रॉब्लम काफी इंपॉर्टेंट भी है, इसके पहले ये दो तीन बार एग्जाम में भी आया था, इसकी प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। तो ये था integration ये यूनिट का प्रॉब्लम नंबर 55। इसके पहले जो हमने इसके 54 प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए, और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.